नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel P C S N P Tech में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरह से आप P C S N P garment billing software का यूज़ करके बिलिंग हिस्ट्री रिपोर्ट देखेंगे। बिलिंग हिस्ट्री मतलब अगर आप किसी बिल पे ये देखना चाहते हैं कि कौन कौन से आइटम सेल करे हुए हैं और उनका कितना कितनी कितनी क्वांटिटी सेल करी है और कितना उनका टोटल अमाउंट रहा है और उस बिल का कितना टोटल अमाउंट है, तो उसको चेक करने के लिए आप कहाँ जाएंगे, रिपोर्ट्स में। रिपोर्ट्स में बिलिंग रिलेटेड रिपोर्ट्स, यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखेगा बिलिंग हिस्ट्री रिपोर्ट, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो फॉर्म ओपन होगा, यहाँ पर आप अगर किसी पर्टिकुलर बिल नंबर या बिल रेंज में आप देखना चाहते हैं कि from bill to to bill के बीच में जितने भी बिल्स आ रहे हैं उनका पूरा हमको हिस्ट्री शो हो जाए, तो वो भी कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि हम किसी एक पर्टिकुलर डेट का देख लें तो पर्टिकुलर डेट पे आप बिलिंग बिल हिस्ट्री चेक कर सकते हैं। अगर आप पीरियोडिकली देखना चाहते हैं तो पीरियोडिकली भी देख सकते हैं। जैसे मैं आपको अभी पीरियोडिकली दिखाता हूँ, first of April two thousand twenty three से till eleven May two thousand twenty three तक हम यहाँ पे कोई भी बिल नंबर सेलेक्ट नहीं कर रहे हैं। अगर आप चाहते हैं कि हम एक पर्टिकुलर बिल का देखें तो आप यहाँ से किसी भी बिल को सेलेक्ट कर सकते हैं, सिर्फ उसका उसका आपको डिटेल दिखेगा। जैसे मैं यहाँ पे बी ट्वेल्व से लेके बी फोर्टीन तक की रिपोर्ट देखना चाहता हूँ बिल हिस्ट्री की, तो मैंने B twelve from bill number पे टू बिल नंबर पे बी फोर्टीन ओके प्रेस किया। यहाँ पे हमको तीन बिल की डिटेल दिख गई कि बी ट्वेल्व था तो बी ट्वेल्व किस डेट में बना, क्रिएट हुआ है। अगर उन उसमें आपने बायर का नेम यानी कस्टमर का नेम एंटर कर रखा है तो उसका भी यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा। उसके बाद जो जो आइटम्स उसके अंदर सेल हुए हैं यहाँ पर वो वो आइटम आपको यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएंगे। उसी तरह से अगर आप चाहते हैं कि हम बिना बिल रेंज के देखना चाहते हैं तो आप बिना बिल रेंज के भी यहाँ पे ओके करेंगे तो आपको देखिए जितने भी बिल उस डेट रेंज में क्रिएट हुए होंगे सारे बिल्स का डिटेल आपको दिख जाएगा यहाँ पर इस तरह से, ठीक है। और आप किसी भी पर्टिकुलर बिल के अंदर ये देख सकते हैं कि क्या क्या आइटम हमने सेल किए थे। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा कि किस तरह से आप P C S N P garment billing software का यूज़ करके बिल हिस्ट्री रिपोर्ट को चेक करेंगे। Thanks for watching this video. Have a nice day.